अच्छा समय आने के 21 शुग संकेत तो काम में बाधाएं और परेशानियां आने लगती है सफलता मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है व्यक्ति विवाद, कोट कचहरी, बीमारी, पैसों की कमी आदी समस्याओं से परेशान रहता है जब जीवन में अच्छा समय आने वाला होता है तो उससे पहले कई संकेत मिलने लगते है हम करते हैं उसमें आपको सफलता मिलती है सुख समरिद्धी बढ़ती है अच्छे समय की शुरुआत के क्या संकेत होते है आईए इस वीडियो में उन संकेतों के बारे में जानते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि मा लक्ष्मी की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें जयमाम लक्ष्मी जरूर लिखें आईए जानते हैं आने वाले अच्छे समय के 21 शुप संकेत नमबर एक जिस दिन आप सुबह उठें और सबसे पहले आपके सामने दूद या दही दिखें तो यह अच्छे समय का संकेत है नमबर दो अगर पूजा करते समय भगवान की मूर्ती पर रखा फूल या पत्ता आपके सामने गिर जाए तो इसका मतलब है कि भगवान आपसे प्रसन्न है और जल्द ही आपकी मनो कामना पूरी होगी नमबर तीन गाय का आगमन अगर गाय हर दिन आपके घर आ रही है या आपसे भोजन मांग रही है तो यह बहुत ही शुब संकेत है अगर आपके घर में पशु पक्षी गोंसला बना रहे हैं तो यह भी बहुत ही शुब संकेत माना जाता है इसके अलावा अगर आपके घर के आसपास पक्षियों की चहचाहट दिनों दिन बढ़ती जा रही है तो यह संकेत भी बहुत जल्द जीवन में सकारात्मक बदलाव लाने वाला है अगर आपको अपने आसपास रंग बिरंगी तितलियां दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आपके जीवन में सिर्फ खुशियां ही खुशियां आने वाली है जब भी किसी व्यक्ति का अच्छा समय आने वाला होता है तो उसे सुबह सुबह अच्छे सपने आते हैं जैसे सपने में उसे भगवान की मूर्तियां, पीपल, बर्गद, आदि पेड, जंगल, खजाने दिखाई देते हैं तो अगर आपको भी ऐसे सपने दिखाई दें तो समझ लीजिए कि आपका समय अच्छा होने वाला है बच्चों को भगवान का रूप माना जाता है अगर आप सुबह सुबह किसी काम से घर से निकले हैं और रास्ते में आपको नया दूलहा दूलहन साथ में दिख जाए तो समझ लीजिए कि आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है इसे अच्छे दिनों का शुब संकेत माना जाता है अगर किसी दिन कोई पक्षी आपके ऊपर बीट कर दे तो इसका बुरा न माने ये आपके लिए शुब संकेत हो सकता है ज्योतिष शास्त्र में प्रचलित मान्यता है कि अगर किसी व्यक्ती के ऊपर कोई पक्षी बीट कर दे तो उसके अच्छे दिन शुरू हो जाते हैं अंक दस अगर आपको रात को सपने में सफेद या सुनहरा साप दिखाई दे तो ये किसमत खुलने का संकेत है समझ लीजिए आपके ऊपर धन की वर्षा होने वाली है अंक ग्यारा अगर आपको रात को आसमान में तूटते हुए तारे दिखें तो तुरंत कोई इच्छा जाहिर करें मान्यताओं के अनुसार वो इच्छा 30 दिन के अंदर पूरी हो सकती है ये भी शुब संकेत माना जाता है अंक बारा घर की छट पर कोयल का बोलना भी शुब संकेत है ऐसा होने पर आपके धन में वृद्धि हो सकती है अंक तेरा अगर किसी दिन आपको अपने घर के पास या रास्ते में मोर दिख जाए या फिर मोर नाचता हुआ दिख जाए तो उस दिन से आपके अच्छे दिन शुरू हो सकते है मोर का दिखना भी अच्छा संकेत माना जाता है अंक चौदा अगर आप किसी खास काम के लिए घर से निकल रहे हैं और आपको किसी के हाथ में पानी से भरा घड़ा दिख जाए तो ये बहुत शुब होता है अंक पंद्रह कचौए का दिखना किसी शुब समाचार का संकेत देता है अगर आपको सपने में या रास्ते में सुनहरा साप दिख जाए तो समझ लीजिए आपके अच्छे दिन शुरू होने वाले है इसे प्रबल भाग्य का संकेत माना जाता है नमबर सत्रह ब्रह्म मुहूर्त में जागना व्यक्ति अक्सर आधी रात को जाग जाता है हालांकि अगर आप सुबह तीन से पांच बजे के बीच ब्रह्म मुहूर्त में जाग जाते हैं तो यह जीवन में बदलाव का संकेत देता है ब्रह्म मुहूर्त में जागना शुब समय के आगमन का संकेत देता है यानि आपको जीवन में उपयुक्त राह मिलने वाली है इसलिए आपको पहले ही जान लेना चाहिए कि आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है अगर आपको सुभा उठते ही पूजा में इस्तेमाल हुआ नारियल देख ज़िए अगर आपको अपने आसपास रहने वाले लोगों से सम्मान और प्रशंसा मिलने लगे तो समझ लीजिए कि आपका अच्छा समय जल्द ही आने वाला है आपने कई बार देखा होगा कि आपको अच्छानक से खुश होने का मन करने लगता है इसका मतलब है कि आपको समझ जाना चाहिए कि भगवान आपको कुछ अच्छे संकेत दे रहे हैं जिस तरह आप इस समय खुश होने का मन कर रहे हैं उसी तरह भगवान भी बहुत जल्द आपके जीवन में खुशी के पल लाने वाले हैं आप खुशियों का अनुभव करने वाले हैं आपने अपने जीवन में जो भी दुख देखे हैं वे बहुत जल्द समाप्त हो जाएंगे ऐसे समय में आपका मन प्रफुलित हो जाता है अंक 21 घर की सीमा के भीतर एक मोर को देखना और उसके पंख फैलाना शुभ अवसरों के आने का संकेत है घर में मोर को देखने से घर में देवी लक्ष्मी का भीतर हो जाएंगे